Hello everyone, welcome to IQTab. So आज हम Indian polity Laxmikanth का थर्ड चैप्टर जो कि है salient features of the constitution start करने जा रहे हैं। इसका ये पार्ट टू है, पार्ट वन ऑलरेडी अपलोड हो चुका है और ये चैप्टर में कम से कम तीन पार्ट्स को और लाया जाएगा। तो ये पार्ट टू है और एक पार्ट थ्री और होगा, ठीक है, बिकॉज ये चैप्टर काफ़ी ज़्यादा लेंदी था और ईच एंड एवरी डिटेल में इसको कवर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था बिकॉज प्रीलिम्स में हर एक लाइन इंपॉर्टेंट होती है। सो बेसिकली टाइम ज़्यादा ना लगे इसलिए इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया है। सो लेट्स स्टार्ट करते हैं आज का video. सो, जो हमारा नेक्स्ट फीचर्स है देखते हैं, वो है synthesis of parliamentary sovereignty and judicial supremacy, ठीक है। तो होता यह है कि जो ब्रिटिश पार्लियामेंट है वहाँ पे आप देखेंगे कि पार्लियामेंट को सोवरेन माना गया है, ठीक है, और अमेरिका में क्या होता है जुडिशरी को सुप्रीम माना गया है, ठीक है। तो हमने कोशिश ये करी है कि ना ही हम ऐसा फीचर ले जहाँ पे हम अपनी पार्लियामेंट को सुप्रीम कर दें और ना ही ऐसा फीचर ले जहाँ पे हम अपनी जुडिशरी को सुप्रीम कर दें, ठीक है। बिकॉज आप जानते हो कि पार्लियामेंट और जुडिशरी ये दो ऐसे ऑर्गन्स होते हैं गवर्नमेंट के जिसमें बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि पार्लियामेंट अपनी यू नो मन मर्जी से कोई ऐसा लॉ बना दे जिसके कारण जुडिशरी भी उसको यू नो उस लॉ को नल एंड वॉइड ना करार दे पाए। बिकॉज जैसे कि हम जानते हैं जब भी लॉ बनाए जाते हैं उसमें चेक किया जाता है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन वाइज करेक्ट है या नहीं है, ठीक है। अगर वो कॉन्स्टिट्यूशन को किसी तरह से हार्म पहुँचा रहा है तो जुडिशरी के पास पावर होती है जुडिशियल रिव्यू के तहत कि वो बेसिकली जो लॉ है उसको नल एंड वॉइड कर सकता है, ठीक है, यानी खारिज कर सकता है। बट अगर पार्लियामेंट को अगर हम सुप्रीम कर देते हैं तो इट मीन्स जुडिशरी के पास वो पावर नहीं रहेगी और पार्लियामेंट चाहे तो कोई भी ऐसे लॉ बना सकता है, ठीक है। बट अगर हम जुडिशरी को पावर दे देते हैं ज़्यादा एज़ कंपेयर टू पार्लियामेंट तो हो सकता है इन फ्यूचर में कि कोई भी ऐसा लॉ अगर पार्लियामेंट लाना चाहे जो कि बेसिकली जनता के हित के लिए हो तो जुडिशरी उसको कभी लाने ही नहीं देगा बिकॉज वो हर किसी में बोलता रहेगा नहीं आप ऐसा नहीं कर सकते, आप ऐसा नहीं कर सकते, ठीक है। तो इसलिए बैलेंस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने यही कोशिश की कि हम बेसिकली इन दोनों का मिक्सचर लेंगे, ठीक है, यानी हम अपनी पार्लियामेंट पार्लियामेंट को भी पावर देंगे और जुडिशरी को भी पावर देंगे, ठीक है। बट दोनों की पावर इस तरीके से नहीं होगी कि वो किसी एक दूसरे को मतलब नुकसान पहुंचा रही हो, ठीक है। अगर हमने पार्लियामेंट को सोवरेनिटी ली है तो ब्रिटिश को पार्लियामेंट से बेसिकली लिया है, तो इसमें बेसिकली डिफरेंस बेसिकली क्या है, ठीक है। तो आप देखोगे कि इंडिया का जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है वो ब्रिटिश से थोड़ा सा डिफरेंट देखने को मिलेगा। क्यों? बिकॉज पार्लियामेंट कैन अमेंड, हमने पार्लियामेंट को बेसिकली कॉन्स्टिट्यूएंट पावर तो दी है कि वो अमेंड कर सकती है major portion of the constitution through the constitution power, ठीक है। बट अगर वो कोई कॉन्स्टिट्यूशन के किसी पार्ट को अगर अमेंड करना चाहती है बट वो अमेंडमेंट अगर कॉन्स्टिट्यूशन को ही बेसिकली हार्म पहुंचा रही है, उसी को ही बेसिकली क्वेश्चन मार्क कर रही है, बेसिकली बेसिक स्ट्रक्चर जो है उसको बेसिकली हार्म पहुंचा रही है, तो पावर जो है किसके पास आ जाती है, जुडिशरी के पास, ठीक है। तो याद रखना पार्लियामेंट्री सोवरेनिटी कहाँ से ली हमने, ब्रिटिश से ली है। नेक्स्ट हम बात करते हैं जुडिशियल सुप्रीमेसी हमने कहाँ से ली है, अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट से। ये बेसिकली कहता है ठीक है, तो ये कहता है बेसिकली कि जो जुडिशियल रिव्यू पावर है सुप्रीम कोर्ट की, ठीक है, यानी हमारे जो इंडिया में जो सुप्रीम कोर्ट है उसके पास जुडिशियल रिव्यू पावर है वो बेसिकली नैरो है एज़ कंपेयर टू यूएस, क्योंकि हम जैसे कि हम जानते हैं यूएस में जुडिशरी के पास बहुत ज़्यादा पावर है, ठीक है। तो जुडिशियल रिव्यू सेंस वो किसी भी चीज़ में जुडिशियल रिव्यू कर सकता है, बट हमने उस चीज़ को, उसका स्कोप को हमने नैरो कर दिया है, मतलब पावर तो दी है जुडिशियल रिव्यू की जुडिशरी को, बट उसका स्कोप जो है हमने नैरो कर दिया है, ये नहीं कि हर किसी में वो बेसिकली हर चीज़ में जुडिशियल रिव्यू करता रहे, ठीक है। इन शॉर्ट आप समझ सकते हो कि हमने ना ही अपनी पार्लियामेंट को इतना ज़्यादा राइट दे दिया कि वो कुछ भी कर सके और ना ही अपनी जुडिशरी को इतना ज़्यादा राइट दे दिया कि कुछ भी कर सके। दोनों के पास अपनी अपनी पावर है कि पार्लियामेंट के पास अपनी कॉन्स्टिट्यूएंट पावर है अमेंड करने की और, और सिमिलरली जुडिशरी के पास अपनी जुडिशियल रिव्यू है चीज़ों को रिव्यू करने की, ठीक है। बट दोनों के बीच में बैलेंस है, ठीक है। नेक्स्ट कंसेप्ट है कि अमेरिकन constitution जो है फॉलो करता है ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ को, जबकि हमारा indian constitution फॉलो करता है प्रोसीजर स्टैब्लिश बाय लॉ। ये जो टर्म है अपने आप में काफ़ी ज़्यादा यू नो यूनिक है और जिसे समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो हम इसे डिटेल में समझते हैं कि ये क्या चीज़ है दोनों चीज़। तो इसमें बेसिकली ये है कि जो यूएस है, ठीक है, यूएसए का जो सुप्रीम कोर्ट है उसके पास बेसिकली वाइड स्कोप है किस चीज़ का, लॉ को, कोई भी लॉ को अगर वो अवॉइड कर सकता है, मतलब खारिज कर सकता है, किन दो बेसिस पे। तो पहला बेसिस है सब्सटेंशियल ग्राउंड, ठीक है, और सेकंड है प्रोसीजरल ग्राउंड, ठीक है। तो ये दो चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है कि सब्सटेंशियल ग्राउंड क्या होते हैं और प्रोसीजरल ग्राउंड क्या होते हैं, ठीक है। सब्सटेंटिव ग्राउंड बेसिकली होता है constitution को, यानी अगर कोई भी लॉ यूएस की पार्लियामेंट में लाया गया है, अगर वो लॉ constitution को हार्म करता है, constitution को वॉयलेट करता है, तो उस ग्राउंड के बेसिस पे वहाँ की जो सुप्रीम कोर्ट है उस पर्टिकुलर लॉ को खारिज कर सकती है, वॉइड कर सकती है, ठीक है। साथ ही साथ प्रोसीजरल ग्राउंड की अगर हम बात करें तो इसमें क्या होता है कि जो भी लॉ लाया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा, उससे किसी सिटीज़न को अगर नुकसान हो रहा है तो ये भी चेक किया जाता है, ठीक है। यानी हम देख सकते हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट है यूएसए की, वो इन दोनों ग्राउंड पे, दोनों ग्राउंड के बेसिस पे चेक करेगी, ठीक है। अगर मान लो कोई भी लॉ लाया गया तो ये दोनों ग्राउंड चेक करेगी कि उस लॉ जो लाया जा रहा है उससे constitution में क्या फ़र्क पड़ रहा है और दूसरा सिटीजन्स पे क्या फ़र्क पड़ रहा है। कि अगर मान लो कोई लॉ भले constitution वाइज तो सही बैठ रहा है, बट अगर उसके आने से किसी सिटीज़न को नुकसान पहुंच रहा है तो वो चाहे तो उस लॉ को खारिज कर सकती है, ठीक है। जबकि हमारा जो प्रोसीजर स्टैब्लिश बाय लॉ है वो सिर्फ और सिर्फ सब्सटैंटिव ग्राउंड के बेसिस पे ही किसी भी लॉ को वॉइड कर सकता है, ठीक है। यानी कि हम कह सकते हैं कि जो हमारा प्रोसीजर स्टैब्लिश बाय लॉ है वो काफ़ी नैरो है एज़ कंपेयर टू यूएसए का ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ से, ठीक है। यानी हमारी इंडियन पार्लियामेंट में अगर कोई भी लॉ बनाया जाता है तो उस लॉ को जब भी जुडिशियल रिव्यू किया जाएगा वो इस बेसिस पे किया जाएगा कि वो constitution को तो हार्म नहीं पहुंचा रहा, और constitution को हार्म नहीं पहुंचा रहा मतलब सब्सटैंटिव ग्राउंड को वो यूज़ करेगी हमारी सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, ना कि प्रोसीजरल ग्राउंड। तो आप देखते हैं कि जब भी कोई लॉ लाया जाता है तो सुप्रीम कोर्ट कभी ये नहीं देखती उस लॉ को लाने से सिटीजन्स को क्या नुकसान होगा। ऑब्वियसली जब वो लॉ पास हो जाता है, जब उसकी इंप्लीमेंटेशन की बारी आती है, तब जाके कुछ अगर मान लो कुछ बहस हो रही है उस लॉ को लाने से, तब जाके सुप्रीम कोर्ट कहीं ना कहीं मतलब उस चीज़ को चेक करता है। बट अगर जुडिशियल रिव्यू की बात की जाए तो वो हमेशा सबसे पहले सब्सटैंटिव ग्राउंड यानी कि constitution को देख के ही कौन मतलब कि वो लॉ को वॉइड करना या नहीं करना वो डिसाइड करता है, ठीक है।
नेक्स्ट पॉइंट हमने पढ़ लिया है कि सुप्रीम कोर्ट किसी भी पार्लियामेंट्री लॉ को अनकॉन्स्टिट्यूशनल कह सकती है अपने जुडिशियल रिव्यू की पावर से, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हमारा नेक्स्ट फीचर जो है इंटीग्रेटेड एंड इंडिपेंडेंट जुडिशरी। तो नेक्स्ट फीचर था हमारा integrated and independent judiciary. Integrated basically क्यों है? क्योंकि जैसा कि हम जानते हैं कि सबसे ऊपर आपको सुप्रीम कोर्ट दिखाई देगा, उसके नीचे स्टेट में आपको हाई कोर्ट, मतलब स्टेट का जो सबसे ऊपर का जो कोर्ट होता है हाई कोर्ट होता है, उसके नीचे आपके डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आते हैं, देन आपके लोअर कोर्ट आते हैं, ठीक है। तो एक तरह की हायरार्की बन रखी है कि अगर आप लोकल एरिया में जाएंगे तो वहाँ के लोकल कोर्ट्स आपको अवेलेबल मिलेंगे, कोई भी केस होगा उस लोकल कोर्ट में सुना जाएगा। अगर उसमें ऐसा कोई प्रोविज़न है कि मतलब ऐसे कुछ प्रावधान किए गए हैं कि वो केस मतलब वो नहीं सुन सकता, तो उसको अपील के तहत आपका डिस्ट्रिक्ट कोर्ट सुनेगा। फिर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में अगर सुनवाई नहीं हो पाई तो हाई कोर्ट सुनेगा, फिर हाई कोर्ट ने अगर अगर उसे बेसिकली पास ऑन कर दे सुप्रीम कोर्ट को तो सुप्रीम कोर्ट उस चीज़ को सुनेगा। तो एक तरह, एक तरह की हायरार्की आपको देखने को मिलेगी, ठीक है, हमारे indian constitution में, ठीक है। जबकि आप जैसे कि बताया गया था कि अमेरिका में आपको हर एक स्टेट की अपनी खुद की प्रोविंशियल कोर्ट देखने देखने को मिलेगा और जो उनका फेडरल फेडरल है मतलब जो सेंटर है वहाँ पे अलग सेंटर कोर्ट देखने को मिलेगा, ठीक है। बट हमारे इंडिया में इंटीग्रेटेड है। साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट को एक हाईएस्ट कोर्ट ऑफ अपील माना जाता है बिकॉज इससे ऊपर आप अपील नहीं कर सकते, ठीक है। एंड इसको गारंटर माना जाता है फंडामेंटल राइट्स का, ठीक है। जब हम फंडामेंटल राइट्स पढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा कि अगर मान लो किसी भी सिटीज़न का कोई भी फंडामेंटल राइट अगर वॉयलेट होता है तो डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट में जा सकता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि उसे सबसे पहले लोअर कोर्ट में अपनी हाजिर मतलब देना पड़ेगा लिख के, फिर हाई कोर्ट में घूमना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है। उस वो उसके पास पावर है कि वो डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट में जाके अपनी बेसिकली बोल सकता है कि इस इस कारण की वजह से मेरा जो है फंडामेंटल राइट को वॉयलेट किया जा रहा है और सुप्रीम कोर्ट तुरंत उस पर एक्शन लेगी, ठीक है। और साथ ही साथ इसे constitution का भी गार्जियन माना जाता है। क्यों? बिकॉज constitution में जितना भी कुछ लिखा हुआ है उसमें कैसे उसे इम्प्लीमेंट करना है और कैसे उसको यू नो बनाए रखना है, ठीक है, वो पावर किसके पास है? जुडिशरी के पास है। यानी कि हम कह सकते हैं कि constitution में कोई नुकसान ना हो, उससे कोई वॉयलेट ना करे, ठीक है। कौन वॉयलेट करेगा बेसिकली? जैसे पार्लियामेंट हो गई या फिर स्टेट के कोई लेजिस्लेचर हो गया, कोई भी ऐसा आलतू फालतू लॉ बना के अगर वो उस constitution को ख़राब कर रहा है, उस constitution को वॉयलेट कर रहा है जो भी उसमें लिखा हुआ है, तो इस supreme court as a guardian of the constitution के तहत वो उस चीज़ के ऊपर मतलब कार्यवाही कर सकती है, अपना जुडिशियल रिव्यू दे सकती है, ठीक है। और अगर कोई भी ऐसा चीज़ वॉयलेट कर रहा होगा तो उसे नल एंड वॉइड भी कर सकती है। नेक्स्ट है कि हम उसे इंडिपेंडेंट क्यों बोलते हैं? इंडिपेंडेंट इसलिए बोलते हैं कि बिकॉज जब आप उसका टेन्योर देखोगे, सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर बेसिकली जजेस की होती है। यानी कि अगर एक बार कोई जज अपॉइंट हो गया, ठीक है, तो जो भी उसका टेन्योर है उससे पहले उसको हटाया नहीं जा सकता, इरिस्पेक्टिव कि उसने कुछ यू नो गलत मतलब कुछ ऐसा अनकॉन्स्टिट्यूशनल काम ना किया हो, constitution को कुछ यू नो मतलब हार्म ना किया हो, ठीक है, जो कि हम सुप्रीम कोर्ट में बेसिकली डिस्कस कर रहे हैं कि क्या ऐसे कारण है जहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के जज को इम्पीच किया जा सकता है, ठीक है। पहले तो हम ये देखते हैं कि टेन, जो इसकी इंडिपेंडेंस है वो कहाँ से मिलती है, क्योंकि जो जजेस की आप सर्विस कंडीशन देखोगे फिक्स है, मतलब एक बार अगर जज अपॉइंट कर दिया गया तो जब तक वो रिटायर नहीं हो जाता तब तक उसे हटा नहीं सकते। यानी कि अगर कल को कोई दबाव आता है जज के ऊपर कि आपको हमारे अकॉर्डिंग काम करना पड़ेगा और जज ऐसा नहीं कर पाता, तो पार्लियामेंट या फिर कोई भी, कोई भी बेसिकली तो बेसिकली कोई भी सरकार उन्हें ये कह के बेसिकली हटा नहीं सकती उनकी जॉब से, ठीक है, कि आपने हमारे अकॉर्डिंग काम नहीं किया, बिकॉज उनका सर्विस टेन्योर फिक्स है, ठीक है। साथ ही साथ कि उसके जो एक्सपेंसेस होते हैं उन्हें चार्ज किया जाता है, ठीक है, वर्ड याद रखना, चार्ज किया जाता है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से, ठीक है। यानी कि जो भी पैसा जुडिशरी को दिया जाएगा उसके खर्चे के लिए, या फिर जो भी उनका स्टाफ है, स्टाफ को जो पैसा दिया जाता है, या फिर जो भी उनके यू नो काम काज का खर्चा होता है, तो उस केस में जब भी पैसे एलोकेट किए जाएंगे पार्लियामेंट के द्वारा तो पार्लियामेंट उस पर वोटिंग नहीं करेगी, ठीक है। यानी कि अगर मान लो सुप्रीम कोर्ट ने अपना लिख के दे दिया कि हमें इतने पैसे चाहिए, तो पार्लियामेंट में ये चीज़ बहस नहीं होगी कि हाँ आप इतने पैसे जुडिशरी को क्यों चाहिए, उस पर कोई क्वेश्चन नहीं उठा सकता, ठीक है। नेक्स्ट है कि prohibition on the discussion on on the conduct of जजेस इन द लेजिस्लेचर। इसका मतलब ये है कि अगर मान लो कोई भी जज ने अपने ऑफिस के दौरान अगर कोई भी ऐसा कुछ काम किया है, ठीक है, कोई भी बेसिकली जजमेंट दिया है, कुछ भी ऐसा किया है, तो पार्लियामेंट हमारी या फिर जो लेजिस्लेचर है उस पर बेसिकली डिस्कशन नहीं कर सकती कि भाई इस जज ने इस केस में ये जजमेंट क्यों दे दी, ठीक है, उसको तो ऐसा जजमेंट देना नहीं चाहिए था। तो ये सवाल बेसिकली पार्लियामेंट या फिर कह सकते हैं लेजिस्लेचर नहीं उठा सकती, ठीक है। इससे पता चलता है कि उनकी क्या है, इंडिपेंडेंस है, यानी कोई उन्हें कुछ नहीं बोल सकता। आपको जब तक आप अपने यू नो ऑफिस में हो आप वैसा काम कर सकते हो, बट वो काम कॉन्स्टिट्यूशन वाइज करेक्ट होना चाहिए। नेक्स्ट है कि ban on practice after retirement, ठीक है, यानी एक बार रिटायर हो गया कोई जज तो उसके बाद वो प्रैक्टिस नहीं कर सकता कोर्ट में, ठीक है। तो इस तरह से कह सकते हैं कि मान लो बहुत से ऐसे जज होते हैं जो अपने ऑफिस के दौरान फेवर कर देते हैं किसी गवर्नमेंट का, तो इस ये सोच के कि आफ्टर रिटायरमेंट मुझे कोई और पोस्ट मिल जाएगी तो अभी मैं जो सरकार जो अभी चल रही है तो मैं उसकी थोड़ी बहुत हेल्प कर देता हूँ, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, बिकॉज आफ्टर रिटायरमेंट के बाद उन्हें कोई भी कोर्ट में या फिर किसी भी चीज़ में उन्हें प्रैक्टिस करने से बैन कर दिया जाता है। साथ ही साथ power to punish its content in the Supreme Court. जैसे कि हम जानते हैं कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट होता है, मान लो अगर कोई भी पर्सन सुप्रीम कोर्ट या फिर कोई जुडिशरी के खिलाफ कुछ कोई कुछ ऐसा वर्ड बोल देता है, फिर कुछ ऐसा साइन शो करता है, फिर लिखित में कुछ ऐसा दे देता है, तो सुप्रीम कोर्ट के पास पावर है कि वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के तहत उनको पनिश कर सकती है, ठीक है। बट सुप्रीम कोर्ट ने ये नहीं बोला है कि आप क्रिटिसिज्म नहीं कर सकते, आप पॉजिटिव क्रिटिसिज्म कर सकते हो कि हाँ इस कोर्ट ने बेसिकली इस तरह से न्याय दिया है या फिर ऐसा जजमेंट दिया है, बट कुछ अभद्र व्यवहार नहीं करना है सुप्रीम कोर्ट का, बिकॉज सुप्रीम कोर्ट ऐसे तो इंडिपेंडेंट है और आप अपनी जुडिशरी में ही जुडिशरी को आप गलत कहोगे तो लोग न्याय के लिए कहाँ जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए उनके साथ अच्छे से व्यवहार करना ही ज़रूरी है। और जैसा कि हम देखते हैं कि न्यूज़ में भी काफ़ी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के केसेस सुनने को मिलते हैं, बट एट लास्ट ज़्यादा से ज़्यादा थोड़ी बहुत पनिशमेंट दे के उनको सुप्रीम कोर्ट वापस भेज देती है, ठीक है। बट पनिश करना ज़रूरी है, बिकॉज अगर आप अपनी जुडिशरी पे भरोसा नहीं करोगे तो फिर आ, कोई भी अपना न्याय मांगने नहीं आएगा, ठीक है। Next basically separation of judiciary from executive, ठीक है, यानी कि जुडिशरी जो है उसको एग्जीक्यूटिव से सेपरेट किया गया, यानी कि जुडिशरी जो भी काम करेगी, ठीक है, एग्जीक्यूटिव उस पर क्वेश्चन नहीं उठा सकती अपने पार्लियामेंट के अंदर, जैसे कि हमने डिस्कस किया। सिमिलरली एग्जीक्यूटिव कुछ भी काम कर रही है, जुडिशरी उस पर क्वेश्चन मार्क नहीं कर सकती अनलेस एंड अनटिल जब तक कोई भी ऐसा लॉ ना लाया गया हो जो constitution को वॉयलेट करे, ठीक है। तो ये सारे फीचर्स बेसिकली हम देख सकते हैं इंटीग्रेटेड एंड इंडिपेंडेंट जुडिशरी से रिलेटेड था, ठीक है। नेक्स्ट फीचर में चलते हैं।
नेक्स्ट एक क्वेश्चन है कि अभी हमने बात की है कि बेसिकली सुप्रीम कोर्ट के पास जुडिशियल रिव्यू होता है, ठीक है। तो आपको बताना है कि कौन से आर्टिकल के तहत उनको ये पावर मिलती है जुडिशियल रिव्यू की, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट को। सिमिलरली हाई कोर्ट को बेसिकली कौन से आर्टिकल के तहत पावर मिली है कि वो भी जुडिशियल रिव्यू कर सकते हैं। तो आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दीजिएगा। तो नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट हमारा है फंडामेंटल राइट्स। तो फंडामेंटल राइट्स एक आ, दूसरा फीचर है constitution का। तो फंडामेंटल राइट्स जो कि अपने आप में एक चैप्टर है जहां हम डिटेल में पढ़ेंगे, बट यहाँ इन शॉर्ट में हम देख लेते हैं। सबसे पहले है कि फंडामेंटल राइट को पार्ट थर्ड में रखा गया है। आर्टिकल 14 से लेकर 32 के अंदर हमारे फंडामेंटल राइट्स आते हैं सारे। आर्टिकल 14 से लेकर 18 में हमारे राइट टू इक्वालिटी को रखा है। 19 से लेकर 22 में राइट टू फ्रीडम है। 23 से लेकर 24 में राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन है। 25 से लेकर 28 में right to freedom of religion है। 29 से 30 तक कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स हैं। 32 में राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एक आर्टिकल है आर्टिकल 31, बेसिकली वो कहाँ गया, ठीक है। तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि आर्टिकल 31 कहाँ, मतलब बेसिकली क्या था और अब यहाँ पे इसे फंडामेंटल राइट्स के अंदर क्यों नहीं रखा गया है, ठीक है। नेक्स्ट है कि इन सभी आर्टिकल्स को हम डिटेल में फंडामेंटल राइट्स में पढ़ेंगे, इसलिए अब यहाँ पे टाइम को वेस्ट नहीं किया जाएगा, ठीक है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट चीज़ कि फंडामेंटल राइट्स बेसिकली क्या चीज़ प्रमोट करता है। तो वो एक तरह का पॉलिटिकल डेमोक्रेसी को प्रमोट करता है। डेमोक्रेसी जैसे कि हम जानते हैं कि स्वतंत्रता होती है, यानी यहाँ पे जो पॉलिटिकल यानी जो हमारी जो लेजिस्लेटिव है, एग्जीक्यूटिव है, चाहे वो सेंटर की हो या फिर स्टेट की हो, इन दोनों के पास डेमोक्रेसी है, मतलब राइट है या फिर पावर है कह सकते हैं कि ये लोगों के लिए कुछ लॉ बना सकता है जो भी उनके हित के लिए हो। बट याद रखना कि वो जो भी लॉ बनाएगा वो आर्बिट्रेरी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। आर्बिट्रेरी का मतलब है यहाँ पे कि ऐसा कोई भी लॉ जिससे किसी आ, किसी पर्सन की फंडामेंटल राइट्स छिन रहे हों, ठीक है, तो ये ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा होगा तो उस पर्सन की जिसका फंडामेंटल राइट्स वायलेट हो रहा है उसके पास पावर है कि वो सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकता है। क्यों? बिकॉज फंडामेंटल राइट को जुडी जस्टिशिएबल माना गया नेचर में, यानी अगर किसी का भी फंडामेंटल राइट वायलेट होता है तो उसे जस्टिस के लिए वो डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकता है, ठीक है। और सुप्रीम कोर्ट इसके लिए क्या करेगी? अगर किसी का फंडामेंटल राइट अगर वायलेट हो रहा है तो उसके लिए सुप्रीम के पास पावर है कि वो रिट्स इशू कर सकती है, ठीक है। तो रिट्स बेसिकली क्या होते हैं, एक तरह का ऑर्डर होता है जिसे हम फंडामेंटल राइट्स में कवर करेंगे, ठीक है। तो डिटेल में आपको फंडामेंटल राइट्स में इसको कवर किया जाएगा, बट अभी ध्यान रखने के लिए आप याद रख लो कि रिट्स पांच तरीके के होते हैं। एक हेबियस कॉर्पस है, मैंडेमस है, प्रोहिबिशन है, सर्चुरी है, क्यू वारंटो है, ठीक है। तो इन रिट्स को यूज़ करके सुप्रीम कोर्ट चाहे तो किसी को भी यू नो कोर्ट में बुला सकती है और उनसे पूछ सकती है कि आपने ऐसा क्यों किया है, ठीक है। तो अलग अलग चीज़ों के लिए अलग अलग रिट्स को बेसिकली यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट फीचर है कि ये नॉन एब्सोल्यूट है, नॉट एब्सोल्यूट।
इसका मतलब ये है कि जो फंडामेंटल राइट है गवर्नमेंट चाहे तो कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस इसमें लगा सकती है, ठीक है। यानी कि अगर आपको कुछ राइट मिला है, जैसे मान लो आपको right to freedom of speech मिली है, तो ये नहीं है कि आप कुछ भी बोलते जाएँ, ठीक है। आप हमेशा देखोगे जब भी हम फंडामेंटल राइट पढ़ेंगे तो उसके नीचे मेंशन किया जाएगा कि कुछ बेसिकली रिस्ट्रिक्शंस इसमें इंपोज की गई हैं, ठीक है। क्योंकि ऐसा नहीं होना चाहिए कि जैसे कि हमने पहले ही बात की थी कि आपका फंडामेंटल राइट किसी और के राइट को बेसिकली नुकसान पहुंचा रहा हो। आपके लिए तो बेसिकली राइट हो गया बोलना, बट उस आपकी किसी बात की वजह से अगर किसी को नुकसान पहुँच रहा है, फिर उससे हर्ट हो रहा है, तो वो तो उसका फंडामेंटल राइट का वॉयलेशन होगा और वो पर्सन फिर बेसिकली सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकता है। इसलिए ऐसा ना हो, इसलिए कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगाई जाती हैं, ठीक है। किसके द्वारा? स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। नेक्स्ट फीचर है नॉट सेक्रोसेंट नहीं है, मतलब पार्लियामेंट चाहे तो इसको कर्टेल भी कर सकती है या फिर इस फंडामेंटल राइट जो आपको दिया है उससे बेसिकली रिपील भी कर सकती है, कैसे? Constitution अमेंडमेंट एक्ट के तहत, ठीक है। बट हमेशा याद रखना है कि अगर आप किसी भी constitution को अमेंड कर रहे हो तो बेसिक स्ट्रक्चर उसका वॉयलेट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो जैसे कि आपने अभी देखा है ऊपर कि जो आपका आर्टिकल थर्टी वन है यहाँ पे बीच में से, ये पैसे बेसिकली पहले एक फंडामेंटल राइट था, बट क्योंकि इसे यहाँ से हटा दिया गया है, रिपील कर दिया गया है, तो कुछ ना कुछ अमेंडमेंट करी होगी, तो वही अमेंडमेंट आपको बताना भी है। और इसलिए पार्लियामेंट के पास इसलिए पावर है कि वो कुछ भी चाहे तो उसे रिपील कर सकता है फंडामेंटल राइट को, बट अमेंडमेंट के बाद, ठीक है। नेक्स्ट है कि आप सस्पेंड हो सकते हैं फंडामेंटल राइट्स कब? जब नेशनल इमरजेंसी लगी हो, ठीक है। तो जब भी नेशनल इमरजेंसी लगती है तो आपके सारे के सारे फंडामेंटल राइट्स को सस्पेंड कर दिया जाता है। मतलब उसके उस दौरान आप अगर मान लो इमरजेंसी अगर लगी है, उस दौरान आपके अगर फंडामेंटल राइट अगर वॉयलेट भी हो रहे हैं किसी भी तरीके से, मान लो कोई लॉ बना दिया जा रहा है पार्लियामेंट के द्वारा, तो उस केस में आप जुडिशरी के पास नहीं जा सकते कहने के लिए कि हमारे फंडामेंटल राइट वॉयलेट हो रहे हैं, बिकॉज उस समय इमरजेंसी लगी है तो उस समय सेंटर का रूल चलेगा, ठीक है। बट याद रखना है कि सिर्फ ऐसे दो आर्टिकल हैं जो बेसिकली वॉयलेट मतलब बेसिकली सस्पेंड नहीं होती, ठीक है। तो आर्टिकल ट्वेंटी एंड ट्वेंटी वन है। अब इंपॉर्टेंट ये है जाना कि आर्टिकल ट्वेंटी और ट्वेंटी वन में ऐसा क्या है कि ये सस्पेंड नहीं होता है इमरजेंसी के दौरान भी, ठीक है। तो आर्टिकल ट्वेंटी बेसिकली बात करता है protection in respect of conviction for offences. मान लो अगर आपने कोई भी ऑफेंस किया है तो उसके उसके लिए बेसिकली आपको प्रोटेक्शन दी जाएगी, ठीक है। होता क्या है बेसिकली, वैसे तो आप डिटेल में फंडामेंटल राइट्स में से कवर करेंगे, बट इन शॉर्ट में बता देती हूँ कि अगर मान लो कोई भी एग्जीक्यूटिव या फिर कोई भी पार्लियामेंट अगर कोई भी ऐसा लॉ मतलब आर्बिट्रेरली अगर आपको पनिशमेंट देना चाहती है, ठीक है, मतलब आपके लिए एक्सेसिव पनिशमेंट का उन्होंने बेसिकली डिसाइड किया है, तो उस पनिशमेंट से आपको बचाया जा सकता है इस एक्ट के, इस आर्टिकल के दौरान, ठीक है। तो आप जानते हो नेशनल इमरजेंसी जब लगती है तो ऑब्वियसली आपने मान लो कोई रूल तोड़ दिया या फिर कुछ ऐसा काम कर दिया एंड गवर्नमेंट चाहती है कि आपको बेसिकली पनिशमेंट मिले, तो अगर मान लो वो पनिशमेंट जायज़ है तो आपको सज़ा तो मिलेगी, बट अगर कुछ ऐसा है कि आपने पनिश मतलब कुछ ऐसा काम भी नहीं किया है फिर भी आपको पनिशमेंट मिल रही है, या फिर एक तरह से क्या सुप्रीम कोर्ट आपको एक चांस देती है कि आप अपने आप को प्रूव कर कीजिए कि आपने अगर गलती नहीं की है तो आप उसको आ, मतलब एक तरह का आपको बचाती है उस एक्सेसिव पनिशमेंट से, ठीक है, इस आर्टिकल के थ्रू। और अगर मान लो अगर ये आर्टिकल नहीं रहेगा तो आप देख सकते हैं इमरजेंसी के दौरान आ, कोई भी गवर्नमेंट या फिर कोई भी पर्सन आपको you know सज़ा दे दे सकता है, ठीक है। और क्योंकि वो आपको सज़ा दे सकता है तो आपको बचाने का जो ये आर्टिकल था वही आपसे छिन जाएगा, तो आपको कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने मतलब सोच समझ के इस आर्टिकल को एक्सेप्शन में रखा है कि अगर कितनी बड़ी इमरजेंसी क्यों ना हो जाए, इसको बेसिकली प्रोटेक्ट किया जाएगा, ठीक है। और एक क्या सिर्फ सिटीजन्स के लिए होता है? तो ऐसा ज़रूरी नहीं है। ये बेसिकली आर्टिकल चाहे वो सिटीज़न हो या फिर कोई फॉरनर हो या फिर कोई भी कंपनी, कोई भी कॉरपोरेशन, उन सब में ये अप्लाई किया जाता है, ठीक है। बाकी जो डिटेल में हम इसे फंडामेंटल राइट्स में कवर करेंगे। नेक्स्ट है आर्टिकल 21 बेसिकली बोलता है कि कोई भी पर्सन को आप इससे डिप्राइव नहीं कर सकते उसकी लाइफ से या फिर उसकी पर्सनल लिबर्टी से, ठीक है। तो यानी कि अगर मान लो मतलब उसकी लाइफ को ख़तरे में नहीं डाल सकते, और इमरजेंसी ऐसा एक टाइम होता है जहाँ पे आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा खतरा रहता है, काफ़ी यू नो अगर वॉर जैसी सिचुएशन है तो ऑलरेडी लोगों की लाइफ रिस्क में नहीं आ सकती, तो उस केस में आपकी लाइफ को प्रोटेक्ट करना के लिए ये बेसिकली इस आर्टिकल को रखा गया है, ठीक है। और अगर बात करें तो ये अवेलेबल है सिटीजन्स के लिए भी, यानी जो भारतीय हैं या फिर जो नॉन सिटीजन्स यहाँ पे रह रहे हैं उनके लिए भी एप्लीकेबल है, ठीक है। तो ये एक्सेप्शन को हमेशा ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे आपका फंडामेंटल राइट्स को कवर किया जाता है। अब हम नेक्स्ट फीचर की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट फीचर है डीपीएसपी यानी directive principle of state policy. तो बेसिकली इसमें क्या है कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने इसे नोवल फीचर माना indian constitution का, ठीक है, कि बहुत ही नया तरीके का फीचर है, ठीक है। और इसे पार्ट फोर में जगह दी गई है हमारे constitution में। और डीपीएसपी को बेसिकली तीन चीज़ों से हम क्लासीफाई कर सकते हैं। एक सोशलिस्टिक यानी बेसिकली सोशलिज्म, अगर उसके थ्रू अगर डीपीएसपी होगा तो कैसा होगा, और गांधीयन, क्योंकि हम जानते हैं गांधी जी के अलग ही थॉट्स थे कि किस तरह से बेसिकली ना डेमोक्रेसी आनी चाहिए, तो किस तरह से बेसिकली डीपीएसपी बेसिकली क्या है कि स्टेट्स के पास स्टेट को बेसिकली किस तरीके से काम करना है, वो किस किस चीज़ों पे बेसिकली लॉ ला सकती है और कैसे मतलब किन सेक्शंस के लिए कैसे काम कर सकती है, वो सारी बातें इसमें लिखी हुई हैं, ठीक है। एंड थर्ड क्लासिफिकेशन है लिबरल इंटेलेक्चुअल। तो हम कह सकते हैं एक तरह से ये डायरेक्शंस हैं, ठीक है, कुछ डायरेक्शंस हैं जो कि स्टेट को दिए जाते हैं पॉलिसी को बनाते टाइम, ठीक है। तो अगर हम देखें कि डीपीएसपी क्या है तो कुछ डायरेक्शंस होती हैं जो बेसिकली स्टेट के को दी जाती है कि आपको जब भी पॉलिसी बनानी है तो इन बातों का ख्याल रखना है, ठीक है। डीपीएसपी की बात करें तो क्या चीज़ है ये प्रमोट करता है, तो ये बेसिकली प्रमोट करता है सोशल एंड इकोनॉमिक डेमोक्रेसी को, ठीक है। सोशल एंड इकोनॉमिक डेमोक्रेसी मतलब जैसे कि हम जानते हैं इकोनॉमिकली इक्वल होना चाहिए, ठीक है, मतलब गवर्नमेंट ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करे कि इकोनॉमिक डेमोक्रेसी को अचीव कर सके, बट क्योंकि हम जानते हैं इसको अचीव करना अपने आप में मुश्किल टास्क होता है, बिकॉज इकोनॉमिकली आप सबको इक्वल कर नहीं सकते, ठीक है। यानी अगर कोई अमीर इंसान है, उसके पास बहुत सारा पैसा है और एक गरीब इंसान है उसके पास कम पैसा है, तो सरकार ऐसा नहीं कर सकती कि उस अमीर इंसान से पैसा लेके या फिर उसे कह के कि आप ये तो इकोनॉमिक डेमोक्रेसी है तो आप सभी को जो है आपके सबके पास इक्वल पैसा होना चाहिए। तो जो गरीब इंसान है अगर उसके पास भी पाँच लाख है तो अमीर इंसान के पास अगर पाँच लाख है तो गरीब के पास भी पाँच लाख होनी चाहिए। तो इस तरह की चीज़ें मतलब प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, बट हमेशा कोशिश करनी ज़रूरी है हर एक गवर्नमेंट को कि वो अपने स्टेट में, अपनी कंट्री में ज़्यादा से ज़्यादा इकोनॉमिक डेमोक्रेसी को बेसिकली इंप्लीमेंट करे, ठीक है। बिकॉज इससे क्या होगा कि जो इनइक्वालिटी जैसी चीज़ें होती हैं, जैसे रिच है जो कि बहुत रिच बनता जा रहा है और गरीब जो कि बहुत गरीब होता जा रहा है, इसलिए इनइक्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है इंडिया में।
इसलिए ठीक है, तो इसलिए उस इनइक्वालिटी को कम करने के लिए ये कुछ डायरेक्शंस होती हैं स्टेट को जो दी गई हैं कि आपको कोशिश करनी है हमेशा कि आप इकोनॉमिक डेमोक्रेसी को मेंटेन करें। उसी तरह सोशली भी, क्या सोशली भी जो है लोगों को डेमोक्रेट बेसिकली इक्वालिटी लेके आएँ, ठीक है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि पर्टिकुलर कास्ट का बंदा बहुत ज़्यादा यू नो हायरार्की में और अदर सेक्शंस को आप ध्यान ही नहीं दे रहे हो, ठीक है। तो इसलिए आप देख, देखा जाएगा कि चाहे आपके डिप्रेस सेक्शन के लोग हैं या फिर अदर ट्राइबल्स पीपल हैं या फिर कोई एस टी एस सी हैं, तो उन सभी के लिए कुछ ना कुछ चीज़ें जो है गवर्नमेंट करती रहती है सो दैट उनको भी जो है इक्वल स्टेटस मिल सके जो बाकी जनरल कैटेगरीज़ के लोगों का है, ठीक है। चाहे वो रिजर्वेशन कैटेगरी उनके लिए प्रोवाइड की हो एजुकेशन में या फिर आपका जो पॉलिटिक्स में है, ठीक है, यानी लेजिस्लेचर वगैरह में, ठीक है। तो इसलिए ये सब चीज़ें हमें कहाँ से प्रमोट मिलती हैं, डी पी एस पी से। यानी इन शॉर्ट कह सकते हैं डी पी एस पी एक तरह का वेलफेयर स्टेट स्टैब्लिश करना चाहती है, ठीक है, ताकि जहाँ पे हर किसी का वेलफेयर हो, ठीक है। बट एक सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये है कि ये नॉन जस्टिशिएबल है, ठीक है। यानी अगर कोई पर्सन कहे कि भाई इकोनॉमिक डेमोक्रेसी तो होनी चाहिए थी बट इकोनॉमिक डेमोक्रेसी हो नहीं रही है, यानी मुझे भी उतना पैसा मिलना चाहिए जितना औरों को पैसा मिल रहा है, अगर ये ऐसा नहीं हो रहा तो मुझे सुप्रीम कोर्ट के पास जाना पड़ेगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, बिकॉज आप क्योंकि यहाँ पर आप सुप्रीम कोर्ट के पास जा ही नहीं सकते हैं। यानी अगर कल को आपका डी पी एस पी वॉयलेट भी होता है, गवर्नमेंट ना चाहते हुए भी अगर आपको डेमोक्रेसी नहीं दे पाती है, आपके लिए कुछ नहीं कर पाती है, तो आप सुप्रीम कोर्ट के पास बिल्कुल नहीं जा सकते ये कह के कि मेरे इस डी पी एस पी को वॉयलेट किया जा रहा है, ठीक है, बिकॉज इसे नॉन जस्टिशिएबल बनाया है इसलिए, ठीक है। अब भले ही एक पर्सन के लिए बहुत ही ज़्यादा यू नो दुखद की बात हो सकती है कि यार उसके डी पी एस पी जस्टिशिएबल नहीं है, बट अगर हम गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, उस समय जब हमारा देश आज़ाद हुआ था तो ऑलरेडी इतनी ज़्यादा गरीबी थी, और उस समय जब constitution बनाया गया था और उस समय जब इस डी पी एस पी को लाया गया था, तो आप सोच सकते हैं कि भले ही इकोनॉमिक डेमोक्रेसी लिख तो दिया है बट उसको उस समय अचीव कर पाना बहुत मुश्किल था, ठीक है, क्योंकि हमारे पास रिसोर्सेज की तो कमी थी और बाकी हर एक सेक्शन को आप कह ये कह के कि आपको सभी को खाना मिलेगा, आप सभी को यू नो रहने की जगह मिलेगी, आप सभी को ये मिलेगा वो मिलेगा, उस समय अगर ऐसा गवर्नमेंट करती, ठीक है, अगर ये मान लो जस्टिशिएबल होता तो हर एक इंसान कोर्ट के पास पहुंच जाता कि भाई गवर्नमेंट तो बोल रही है कि ये देगी वो देगी बट ये हमें कुछ दे नहीं रही है, बिकॉज गवर्नमेंट के पास उस समय कुछ था ही नहीं देने के लिए, ठीक है। तो इसलिए इसे जस्टिशिएबल नहीं बनाया गया है, तो इसके पीछे का रीज़न ये है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि अगर ये जस्टिशिएबल नहीं है तो उसका कोई यूज़ नहीं है, ठीक है। अगर इसके यूज़ की बात करें तो constitution खुद बोलता है कि ये जो प्रिंसिपल्स इसमें लिखे हुए हैं ये फंडामेंटल है, ठीक है, गवर्नेंस करने के लिए कंट्री में, यानी जब भी कंट्री में गवर्नेंस करने की बात आएगी तो इन प्रिंसिपल्स को फंडामेंटल माना जाएगा, यानी इनको ध्यान में रख के लॉ बनाए जाएंगे, ठीक है। और अगर मान लो आ, कोई भी सरकार ऐसा नहीं करती है तो जैसा कि हम जानते हैं हर पाँच साल में इलेक्शंस होते हैं, तो अगर कोई भी सरकार इन चीज़ों को प्रोवाइड नहीं कर पा रही जनता को, तो बेसिकली जनता के पास ये राइट है कि वो सरकार को अगली बार वोट ना दे, ठीक है। तो एक तरह का क्रॉस बैलेंस भी है, तो डर के मारे ही सही बट कोई भी गवर्नमेंट होगी वो आपके लिए ये काम करेगी ज़रूर, ठीक है। नेक्स्ट है मिनर्वा मिल केस। तो मिनर्वा मिल केस में बेसिकली क्या हुआ कि उस समय हो क्या रहा था, जैसे कि हम जानते हैं जब इलेक्शंस हो रहे थे तो हर एक सरकार का यही मोटिव रहता था कि वो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में ज़्यादा ध्यान दें, यानी लोगों के लिए घर की व्यवस्था करवाए, बिजली पानी अच्छे से दे, जो भी खाना पीना है वो अच्छे से प्रोवाइड करवाए, बिकॉज डीपीएसपी भी यही बात बोलता है। बट गवर्नमेंट ने क्या किया, जो फंडामेंटल राइट्स है उसको नेग्लेक्ट करके वो डीपीएसपी पे ज़्यादा फोकस कर रहे थे, क्योंकि वो कहीं ना कहीं जानते थे कि अगर उनको वापस से इलेक्शन में खड़ा उतरना है पाँच साल बाद तो उन्हें इन्हीं डीपीएसपी की वजह से जो है वोट मिल सकता है, बिकॉज अगर ये बिजली पानी ये सब चीज़ें वो व्यवस्था कर पा करवा देंगे वो, तो लोग यही सोच के उनको वोट दे देंगे, ठीक है। और जो फंडामेंटल राइट्स दिए गए थे, ठीक है, कि इक्वालिटी की बात की गई थी, एजुकेशन देने की बात की गई थी, फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात की गई थी, उस पर उन्होंने ध्यान ही नहीं दिया, बिकॉज उससे तो वोट नहीं मिलेगा ना उन्हें। अगर गवर्नमेंट ऑन ग्राउंड क्या काम कर रही है उसके बेसिस में उन्हें वोट मिलेगा। तो यही एक कारण था कि जिसकी वजह से एक मिनर्वा मिल केस आया था नाइनटीन एट्टी में। इस केस में बेसिकली सुप्रीम कोर्ट ने बेसिकली कहा कि अगर क्योंकि सरकार इस तरह के काम कर रही है तो सुप्रीम कोर्ट को बीच में आना पड़ा। तो उन्होंने कहा कि constitution खुद ये बात मानता है कि आ, कि बैलेंस होना चाहिए बेसिकली फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी में, ठीक है, कि constitution खुद इस बेडरॉक पे टिका हुआ है, मतलब constitution एक ऐसी ज़मीन है जिसके नीचे का जो पत्थर है वो बेसिकली क्या है, फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी है। अगर ये दोनों ऊपर नीचे होते रहेंगे तो constitution को क्या है, खतरा हो सकता है, ठीक है। तो ये एक उस सेंस में समझने वाली बात है, ठीक है। तो मतलब constitution में फंडामेंटल राइट की भी उतनी इंपॉर्टेंस है जितनी डीपीएसपी की है। कोई भी सरकार ऐसा नहीं कर सकती कि किसी एक को बढ़ा दे, ठीक है, कि अगर वो ज़्यादा से ज़्यादा मतलब फंडामेंटल राइट्स पे ध्यान दे और डीपीएसपी को नेग्लेक्ट करते, ये भी नहीं हो सकता, या फिर वो डीपीएसपी को ज़्यादा तवज्जो दे और फंडामेंटल राइट्स को नेग्लेक्ट कर दे तो ये भी नहीं हो सकता। दोनों के बीच में बैलेंस बना रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये बात सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में डिक्लेयर कर दी थी, ठीक है। नेक्स्ट फीचर है फंडामेंटल ड्यूटीज़। फंडामेंटल ड्यूटीज़ में याद रखना है कि ओरिजिनली हमारे constitution में इसको जगह नहीं दी गई है, ठीक है। तो बेसिकली इसे कब ऐड किया था constitution में, तो इसको ऐड किया गया था बेसिकली इंटरनल इमरजेंसी जब लगी थी नाइनटीन सेवेंटी फाइव सेवेंटी सेवन के दौरान, ठीक है। तो वहाँ पे उस समय कुछ ऐसे यू नो चीज़ें हो गई थी, क्योंकि नेशनल इंटरनल इमरजेंसी लगी है, चीज़ें बहुत ही उथल पुथल हो रही थी, तो वहाँ पे हर एक सिटीज़न की कुछ ड्यूटी होनी चाहिए अपने देश के प्रति, ये बात उस समय यू नो जागरूक हुई लोगों को, ठीक है। तो इसलिए इसको जोड़ा गया कब, forty two constitution amendment act nineteen seventy six में किया गया, एंड उस अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू इसे constitution में जगह दी गई, ठीक है। अब बेसिकली रिकमेंडेशन किसने दी थी, मतलब किसने कहा कि इस तरह की चीज़ें होनी चाहिए, कौन वो विद्वान इंसान थे जिन्होंने बेसिकली ये सोचा कि एक हर एक सिटीजन्स को जिस तरह से फंडामेंटल राइट्स मिल रखे हैं उस तरह से उन्हें फंडामेंटल ड्यूटीज़ भी मिलनी चाहिए, बिकॉज उनका भी कोई ना कोई योगदान होना चाहिए कंट्री में, ठीक है, कंट्री की हर एक चीज़ को प्रोटेक्ट करने में, ठीक है। अभी हम देखेंगे कौन सी वो फंडामेंटल ड्यूटीज़ है जो सिटीजन्स को दी जाती हैं। तो वो पर्सन थे स्वर्ण सिंह, ठीक है, उन्होंने स्वर्ण सिंह नाम की कमेटी बनाई थी, उन्होंने रिकमेंड किया इस चीज़ को, ठीक है। तो forty two constitution amendment act के दौरान जो है बेसिकली दस फंडामेंटल ड्यूटीज़ को ऐड किया गया था, एंड ग्यारहवीं फंडामेंटल ड्यूटी जो है बेसिकली उसको eighty six constitution amendment act दो हज़ार दो में ऐड किया गया, ठीक है।
नेक्स्ट है कि कौन सी वो बेसिकली दस फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं। एक बार मैं आपको रिवाइज़ करवा देती हूँ, बाकी हम इसको डिटेल में फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो हमारा चैप्टर है उसमें हम कवर करेंगे। पहला है कि आपको अपने constitution की रिस्पेक्ट करनी है, नेशनल फ्लैग, नेशनल एंथम की रिस्पेक्ट करनी है। दूसरा कि आपके जो नेशनल में जो नेशनल स्ट्रगल में जो आपके फ्रीडम फाइटर्स थे आपको उनसे इंस्पिरेशन लेनी है, उनके आइडियाज़ को फॉलो करते हुए चलना है। थर्ड है कि आपको अपनी यूनिटी, सोवरेनिटी जो है इंडिया की उसको मेंटेन करके रखना है, उसे हमेशा प्रोटेक्ट करना है। चौथा है कि आपको डिफेंड करना है अपने कंट्री को, कैसे कर सकते हो डिफेंड, नेशनल सर्विस में अपना योगदान देके। पांचवा आपको हारमोनी क्रिएट करनी है, यानी एक भाईचारे का जो चीज़ होती है मतलब आपस में बनाए रखना है, so that religion wise, sectional diversity, इन सबको मेंटेन करके रखना ताकि आपस में एक दूसरे के से हम लड़ाई झगड़ा ना करें और प्यार प्रेम से रहें, ठीक है। और साथ साथ वुमेन की डिग्निटी जो है उसको भी बढ़ाते रहना है, ठीक है। सिक्स्थ ड्यूटी है हमारी कि आपका जो हेरिटेज है, आपका जो कल्चर है उसको आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रिजर्व करके रखें। सेवन्थ है कि प्रोटेक्ट करना है इन्वायरमेंट को, चाहे वो आपकी फॉरेस्ट है, रिवर है, लेक है, वाइल्ड लाइफ है। एट्थ है कि आपको साइंटिफिक टेम्पर बना के रखना है और ज़्यादा से ज़्यादा ह्यूमैनिज्म, स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी आपको ये मेंटेन करके रखनी है, उससे बढ़ानी है। नाइन्थ है कि सेफ गार्ड प्रोवाइड करना है पब्लिक प्रॉपर्टी को, यानी कोई भी पब्लिक प्रॉपर्टी है उसको आप अपना मानेंगे, उसको बेसिकली नुकसान नहीं पहुंचाएंगे किसी भी तरीके से, खासकर जब वायलेंस वगैरह होती है तो ज़्यादातर लोग पब्लिक प्रॉपर्टी को तोड़ते हुए नजर आते हैं, तो ये बिल्कुल गलत है, बिकॉज ये आपकी ड्यूटी है कि आप उसको बचाएं, ना कि उसको तोड़ें। टेंथ है कि आपको एक्सीलेंस अचीव करना है और ज़्यादा से ज़्यादा अपने नेशन को जो है राइज़ करते हुए ले जाना, मतलब अपने ऐसा काम करना है ताकि आपका जो देश है वो और ज़्यादा तरक्की करे, ठीक है। और जो लास्ट फंडामेंटल ड्यूटी थी इलेवेंथ, वो ये थी। तो इलेवेंथ फंडामेंटल ड्यूटी कहती है कि पेरेंट्स की ड्यूटी है कि वो एजुकेशन प्रोवाइड करे अपने बच्चे को, आ, किस एज से, सिक्स से लेके फोर्टीन एज तक, ठीक है, यानी छः साल से चौदह साल तक के बच्चों को एजुकेशन प्रोवाइड करना हर एक हर एक पेरेंट्स की ड्यूटी माना जाता है, ठीक है। तो ये फंडामेंटल ड्यूटीज़ थी जो कि हमने शॉर्ट में देख ली है, बाकी अच्छे से हम उसको चैप्टर में कवर करेंगे। मेन चीज़ है आपकी फंडामेंटल ड्यूटीज़ को बेसिकली constitution में जब ऐड किया गया तो कहाँ पे ऐड किया गया है, ठीक है। तो इसको बेसिकली जगह दी गई है पार्ट फोर ए में, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी पार्ट फोर जो है हमारा किससे डील करता है, डीपीएसपी से, तो इसको अमेंड करके पार्ट फोर ए में जगह मिली है और आर्टिकल फिफ्टी वन ए में इसको रखा गया है। टोटल इलेवन फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं और सबसे इंपॉर्टेंट है कि ये भी नॉन जस्टिशिएबल है, यानी अगर कोई पर्सन अपनी फंडामेंटल ड्यूटीज़ अच्छे से काम नहीं करता तो कोई भी उसे यू नो घसीटता हुआ सुप्रीम कोर्ट या फिर कोई भी कोर्ट में नहीं ले जा सकता है कह के कि भाई इसने अपनी फंडामेंटल ड्यूटी को उल्लंघन किया है, ठीक है। बिकॉज जैसे कि हम जानते हैं जिस तरह से डीपीएसपी हमारे जस्टिशिएबल नहीं है, उस तरह से फंडामेंटल ड्यूटी को भी जस्टिशिएबल नहीं रखा गया है। कोशिश ये की है कि लोगों के अंदर से विचार आए कि उसे अपने देश के लिए कुछ करना है, ठीक है। आप फोर्स करके तो किसी से भी नहीं करवा सकते कि आप अपने नेशनल एंथम की रिस्पेक्ट करो या फिर आप अपने कल्चर को प्रोटेक्ट करो, ठीक है। तो ये सब चीज़ें कहाँ से आती हैं, अंदर से आती हैं कि आपको अपने देश के लिए कुछ करना है। तो इसी फीलिंग के लिए जो है इसको बेसिकली ऐड किया गया था constitution में। तो यहाँ पे हमारे fundamental rights, fundamental duties and DPSP को कवर कर लिया है। अब हम नेक्स्ट फीचर की तरफ चलते हैं।
नेक्स्ट फीचर है सेकुलर स्टेट। तो सेकुलर स्टेट की अगर हम बात करते हैं तो ओरिजिनल constitution में इसको नहीं रखा गया था। इसको basically forty second constitution amendment act nineteen seventy six के, अ, के थ्रू इसको जोड़ा गया है प्रियम्बल में। और प्रियम्बल जैसे कि, अ, बात करता है कि वो सिक्योर करता है हर एक सिटीजन्स जो है इंडिया की उसकी लिबर्टी है, बिलीफ, उसके फेथ और वर्शिप को, ठीक है। यानी कोई भी सिटीजन्स जो है इंडिया का वो उसके पास इतनी आज़ादी है कि वो किसी भी बिलीफ पे विश्वास कर सकता है, किसी भी, किसी पे भी फेथ कर सकता है, किसी की भी पूजा कर सकता है, ठीक है। इन द सेंस जब हमारा देश आज़ाद हुआ था तो हमारे देश ने कोई एक ऑफिशियल, अ, बेसिकली रिलीजन को अपना यू नो ऑफिशियल रिलीजन नहीं बनाया, ठीक है। नॉर्मली आप हर एक कंट्री को देखते हो तो उनका कोई ऑफिशियल रिलीजन होता है कि वो हिंदू हैं, क्रिश्चियंस हैं या बुद्धिज़्म फॉलो करते हैं या फिर वो, अ, इस्लाम फॉलो करते हैं। बट हमारा जब देश आज़ाद हुआ तो हमने किसी भी रिलीजन को अपना ऑफिशियल रिलीजन नहीं डिक्लेयर किया, हमने हमेशा सेकुलर ही रहे। और सेकुलर का मेन मतलब ये है कि हमने हर एक रिलीजन को इक्वल रिस्पेक्ट दी है, हम धर्मनिरपेक्ष कंट्री है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हम किसी एक धर्म को ज़्यादा तवज्जो देते हैं और बाकी दूसरे धर्म को इतना नहीं, ठीक है। हमने इक्वली इंपॉर्टेंस दी है हर एक धर्म को। तो ऑलरेडी बहुत लोगों का मानना था एक्सपर्ट का कि ऑलरेडी हमारे constitution से, हमारे प्रियम्बल से ये साफ पता चल, मतलब constitution से पता चलता है कि हम लोग सेकुलर कंट्री है, तो क्यों इसको ऐड करने की ज़रूरत पड़ी, ठीक है। बिकॉज जब आप constitution को देखेंगे तो constitution में आपको बहुत से ऐसे आर्टिकल्स मिलेंगे जो आपको शो कर रहे होंगे कि वो सेकुलर, वो मतलब शो करेंगे कि इंडिया एक सेकुलर कंट्री है। तो जब ये सारे आर्टिकल्स मतलब, अ, बेसिकली शो कर पा रहे हैं कि इंडिया एक सेकुलर कंट्री है, तो, तो बेसिकली क्या ज़रूरत है एक अलग से सेकुलर वर्ड को डालने की प्रियम्बल में, ठीक है। सबसे पहला आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 14। तो आर्टिकल नंबर 14 क्या कहता है कि स्टेट बेसिकली किसी भी पर्सन को, अ, इक्वालिटी देने से मना नहीं कर सकता, ठीक है। इक्वालिटी बिफोर लॉ और equal protection of the law, ठीक है। यानी हर एक पर्सन को ये इक्वालिटी प्रोवाइड की जाएगी। यानी अगर हम रिलीजन के बेसिस पे देखें तो किसी भी पर्सन को, चाहे वो कोई भी रिलीजन का हो, उसको इक्वालिटी प्रोवाइड की जाएगी। इक्वालिटी दो तरह की, इक्वालिटी बिफोर द लॉ, कि लॉ के सामने सारे इक्वल हैं, and equal protection on the law, ठीक है, कि हमें इक्वली बेसिकली प्रोटेक्ट करना है लॉ को, ठीक है। फर्दर इसमें क्या डिटेल्स हैं उसको हम फंडामेंटल राइट्स में कवर करेंगे। आर्टिकल 15 बेसिकली क्या कहता है कि स्टेट डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकता किसी भी सिटीजन को on the ground of religion, ठीक है। तो रिलीजन से यानी आप रिलीजन पे डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते, तो ये भी क्या दिखाता है कि हम सेकुलर कंट्री हैं, ठीक है। आर्टिकल 16 की बात करें तो इक्वालिटी की बात करता है। इक्वालिटी किस चीज़ में, opportunity of all the citizens public employment, यानी जो भी पब्लिक एम्प्लॉयमेंट है, कोई भी ऐसा जॉब है आप कर रहे हो तो वहाँ पे ऐसा नहीं हो सकता कि पर्टिकुलर रिलीजन के लोगों को ही वो एक्सेप्ट करे, बाकी ना करे, तो इस तरह की चीज़ें, अ, बेसिकली नहीं कर सकते। साथ ही साथ हर एक पर्सन को इक्वल इक्वालिटी दी गई है कि वो फ्रीडम, उनके पास बेसिकली फ्रीडम है कि वो कंसाइंस कर सकते हैं फ्रीली किसी को, मतलब कोई भी रिलीजन जो है बेसिकली उसको, उसकी पूजा कर सकते हैं, उसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं, लोगों के, लोगों को प्रोपोगेट कर सकते हैं, ठीक है। बट आपको याद, अ, बस ये ध्यान रखना है कि आप अगर कोई भी धर्म का प्रचार कर रहे हो तो आपको किसी धर्म को बेसिकली इस तरह से प्रचार नहीं करना है कि आप ज़बरदस्ती किसी पे थोपो, ठीक है। लिम-, लिमिटेड वे में करो, आप उसकी धर्म की अच्छाइयाँ बता सकते हो, उसकी बुराइयाँ बता सकते हो, पर किसी पे ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। तो इस तरह का फ्रीडम भी आपको दी गई है आर्टिकल 25 के तहत।
नेक्स्ट है आर्टिकल नंबर ट्वेंटी सिक्स कहता है कि कोई हर एक रिलीजियस डोमिनेशन, ठीक है, यानी बेसिकली कोई भी ऐसी जगह जहाँ पे रीजनल रिलीजन के अफेयर्स को चला सकते हैं, मतलब कोई भी एक रिलीजन है, ठीक है, वहाँ पे कोई भी सेक्शन के लोग अपने रिलीजन अफेयर्स को बेसिकली मैनेज कर सकते हैं, ये उनको राइट दिया गया है। फॉर एग्जांपल अगर आप गुरुद्वारे में जाते हो तो गुरुद्वारे में जो सिख हैं उनके पास राइट है कि वो अपने जो भी रिलीजन से रिलेटेड अफेयर्स है, मतलब जो भी काम काज है उसे वो राइट अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। सिमिलरली आप हिंदू मंदिर में जाते हो तो वहाँ के पुजारी जो जो भी एडमिनिस्ट्रेशन चलाते हैं वो अपने हिसाब से चला सकते हैं। सिमिलरली आप किसी बेसिकली ठीक है, सिमिलरली आप किसी चर्च में जाते हो तो वो अपने अच्छे से रिलीजन अफेयर्स को, मतलब रिलीजियस अफेयर को मैनेज कर सकते हैं। एंड सिमिलरली अगर आप सिमिलरली आप मस्जिद जाते हो तो वहाँ पे वहाँ की जो रिलीजियस अथॉरिटी है उसको अच्छे से मैनेज कर सकती हैं, ठीक है। तो ये राइट आर्टिकल ट्वेंटी सिक्स को दिया गया है हर एक रिलीजियस डोमिनेशन को, मतलब जो भी बेसिकली जगह है, ठीक है। आर्टिकल ट्वेंटी सेवन कहता है कि कोई भी पर्सन को कंपेल नहीं किया जा सकता कि आप टैक्सेस पे करो अपने रिलीजन को प्रमोट करने के लिए, ठीक है। यानी कि अगर सिख है तो सिख के लोग अपने मतलब लोगों को नहीं बोल सकते कि आपको हम हम आपके ऊपर एक सिख नाम का मतलब अपने धर्म को फैलाने के लिए, फैलाव करने के लिए हम आपके ऊपर एक टैक्स लगा रहे हैं, आपको देना ही पड़ेगा। तो ऐसा कोई भी रिलीजन के लोग नहीं कर सकते, ठीक है। आर्टिकल ट्वेंटी एट की बात की जाए तो नो रिलीजन इंस्ट्रक्शन प्रोवाइड नहीं की जा सकती एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में, यानी कोई भी एजुकेशन इंस्टीट्यूट है वहाँ पे किसी भी तरह का धर्म से रिलेटेड कुछ भी पढ़ाया नहीं जा सकता, ना कुछ इंस्ट्रक्शन दिया जा सकता है, ठीक है। ये नहीं कर सकते आप किसी, मतलब क्योंकि ऑब्वियसली एक एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है वो, वहाँ पे अगर आप किसी पर्टिकुलर रिलीजन का इंस्ट्रक्ट करोगे तो ये तो बेसिकली सेकुलरिज्म के खिलाफ जाएगा, ठीक है। और क्योंकि जैसे मान लो बहुत सी ऐसी हिंदू यूनिवर्सिटी है वहाँ पे ऑलरेडी वो फंडेड होती है किसी ना किसी गवर्नमेंट के द्वारा, चाहे वो स्टेट फंडेड हो या सेंटर फंडेड हो, तो वहाँ पे जाके किसी इस्लाम की टीचिंग कर रहे हो या फिर क्रिश्चियनिटी की टीचिंग कर रहे हो तो ये गलत होगा। सिमिलरली चाहे वो मुस्लिम यूनिवर्सिटीज़ हो या फिर अदर यूनिवर्सिटीज़ हो, ठीक है। तो अब इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। तो ये सब चीज़ें क्या दिखाती है कि हम सेकुलर हैं, हम किसी एक रिलीजन को बेसिकली फॉलो नहीं करते, किसी एक रिलीजन के लिए हम सब कुछ नहीं करते, ठीक है। ठीक है, नेक्स्ट है आर्टिकल ट्वेंटी नाइन कहता है कि कोई भी सेक्शन का सिटीज़न हो उसके पास राइट है कि वो अपनी जो भी लैंग्वेज है या फिर कोई भी स्क्रिप्ट है या फिर कोई भी कल्चर है उसको प्रिजर्व कर सकता है, ठीक है, उसको कंजर्व कर सकता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि उसका कोई कोई भी कल्चर उसे छीने, ठीक है। खासकर आप जब ट्राइबल एरियाज़ में जाते हैं तो उनके पास राइट है कि वो अपने, अगर वो आपको अपने एरिया में एंटर करने नहीं दे रहे, क्या कि हमारा कल्चर ख़त्म हो जाएगा, हमारे कल्चर पर नुकसान हो जाएगा, तो वो गलत नहीं कह रहे हैं, बिकॉज उनके पास ये राइट दिया गया है फंडामेंटल राइट के द्वारा कि आप अपने कल्चर को, अपने जो स्क्रिप्ट है, अपनी लैंग्वेज को प्रोटेक्ट कर सकते हो, ठीक है। सिमिलरली आर्टिकल थर्टी को देखते हैं तो यहाँ पे हर एक माइनॉरिटीज़ के पास राइट है कि वो स्टैब्लिश कर सकते हैं अपना खुद का एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को, ठीक है, और उस हिसाब से उसे चला सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल फोर्टी फोर कहता है कि स्टेट बेसिकली सिक्योर करेगा हर एक सिटीजन्स का यूनिफॉर्म सिविल कोड, ठीक है। तो इसके ऊपर काफ़ी बहस चलती है कि कि यूनिफॉर्म सिविल कोड आना चाहिए, आना चाहिए। आप गोवा जैसे स्टेट में देखेंगे यहाँ पे पोर्तुगीज़ ने पहले से ही यूनिफॉर्म सिविल कोड लेके आए थे, तो आज वहाँ पे आप देखो कि उसी हिसाब से काम किए जाते हैं, ठीक है।
ठीक है। बट अगर आप पूरे इंडिया में इसको इम्प्लीमेंट करने की बात करोगे तो हर एक रिलीजन में कुछ ना कुछ यू नो आपको चेंजेस लाने पड़ेंगे, ठीक है। तो आप क्योंकि हर एक रिलीजन अपने आप में अलग है तो आप कैसे किसी को भी यू नो यूनिफॉर्मली इक्वल कर सकती हो, ठीक है। जैसे मुस्लिम वुमेन्स उनके अलग राइट्स हैं, उनके मैरिज से रिलेटेड अलग राइट है, हिंदू वुमेन्स के अलग राइट्स हैं, बट फिर भी करना मुश्किल है, बट करना ज़रूरी भी है, बिकॉज है तो हम सब इंडियंस ही, क्योंकि रिलीजन बाद में आता है, पहले हमारी नेशनैलिटी आती है और हम इंडियंस हैं, हमें ये याद रखना चाहिए। और अगर इस चीज़ को बरकरार रखना है तो हमें यूनिफॉर्म सिविल कोड की तरफ यू नो जाना ही पड़ेगा। भले ही मुश्किल है इसे इंप्लीमेंट करना, बट हर एक गवर्नमेंट के पास यू नो पावर दी गई है कि आपको मतलब जब चाहे आप इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, जब भी अकॉर्डिंग टू सिचुएशन जब ठीक रहेगी, ठीक है। जैसा कि हम जानते हैं कि ऑब्वियसली हमारे देश को आज़ाद हुए सेवेंटी फाइव ईयर्स ऑलरेडी हो चुके हैं, तो कोई भी डेवलपमेंट कह लो या फिर कोई भी चेंज एक यू नो एकदम से नहीं आता है, ठीक है। आज हमारे देश में एक थर्ड जेंडर को बेसिकली एक राइट मिला है, उनको एक नाम मिला है, बिकॉज हमने इतना लंबा सफ़र तय कर लिया और अब हमारी जनरेशन, हमारे यहाँ के लोग इतने एडवांस हो गए हैं कि वो समझते हैं कि उनका भी थर्ड जेंडर का भी एक राइट होता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं हम वेट कर सकते हैं कि आने वाले फ्यूचर में यूनिफॉर्म सिविल कोड जैसी चीज़ इंप्लीमेंट हो सके। भले ही आज डिफरेंट कम्युनिटीज़ इसके अगेंस्ट हो, बट इन फ्यूचर कुछ भी हो सकता है, वो मान जाए, उनका यू नो कह सकते हैं माइंडसेट चेंज हो जाए, वो इतने ज़्यादा डेवलप्ड हो जाए, इतने एजुकेटेड हो जाए कि वो इसकी इंपॉर्टेंस को समझें। तो कहीं ना कहीं हमें प्रयास करते रहने चाहिए इसको लाने के, और इन फ्यूचर जब भी ये हो पाएगा इम्प्लीमेंट। नेक्स्ट है, दो तरह के सेकुलरिज्म बेसिकली देखने को मिलते हैं, एक पॉजिटिव होता है और एक नेगेटिव। इंडिया जो है बेसिकली पॉजिटिव सेकुलरिज्म को फॉलो करता है एंड नेगेटिव सेकुलरिज्म ज़्यादातर वेस्टर्न सेकुलरिज्म को कहा जाता है, ठीक है। तो इसमें डिफरेंस क्या है वो हम देखते हैं। इंडिया का जो constitution है वो हमेशा एक ही बात करता है कि हमने इक्वली रिस्पेक्ट करनी है हर एक रिलीजन की और उसको प्रमोट भी करना है इक्वली, ठीक है। प्रमोट इन द सेंस, अगर मान लो कोई मुस्लिम अगर हज की यात्रा में जा रहा है तो सरकार की जिम्मेदारी है कि वो उसको फंड करे। अगर कोई मतलब इतना कैपेबल नहीं है उस हज की यात्रा में जाने के लिए या फिर कुछ भी समस्या हो सकती है तो उसके रिलेटेड जो भी फंड वगैरह वो कर सकती है। सिमिलरली अगर कोई हिंदू चार धाम यात्रा में जा रहा है तो उनकी सुविधा के लिए या फिर उनके लिए कुछ सड़क वड़क बनानी है या फिर कुछ भी उन्हें उनकी ताकि ना उनका जो यात्रा है वो अच्छे से हो, पूजा पाठ अच्छे से हो, तो उसके लिए वो भी चाहे तो फंड कर सकता है। सिमिलरली मतलब इस तरह से हम देखा जाए वेस्टर्न में क्या होता है बेसिकली, वेस्टर्न सेकुलरिज्म में बेसिकली रिलीजन को और पॉलिटिक्स को अलग रखा जाता है कि रिलीजन पॉलिटिक्स जो है बेसिकली रिलीजन में बिल्कुल इंटरफेयर नहीं करती, ना ही उसको प्रमोट करने में ना ही उसे बचाने में, ठीक है। अगर ज़्यादातर क्रिश्चियनिटी की बात करें तो वहाँ पे जो चर्च में पादरी होते हैं वही सब कुछ मैनेज करते हैं, हर एक चीज़ को, रिलीजन से रिलेटेड हर एक चीज़ को वही मैनेज करते हैं, चाहे फंड करना हो या फिर किस तरह से प्रमोट करना हो या उसे बचाना हो, ठीक है। पॉलिटि जो वहाँ की गवर्नमेंट होती है उनका कोई रोल नहीं होता उस चीज़ में। बट इंडिया ने ऐसा नहीं किया है। इंडिया ने बेसिकली हर एक रिलीजन की इक्वली रिस्पेक्ट करने के लिए, उसे प्रोटेक्ट करने के लिए काम किया है, ठीक है। बिकॉज हमारे constitution की कोई ऐसी भाषा नहीं है, ठीक है। हमारा constitution को हम ये नहीं कह सकते वो एक हिंदी भाषा का है या फिर एक मुस्लिम भाषा का, ऐसा नहीं है। हमारे constitution ने बेसिकली हर एक रिलीजन को इक्वल इंपॉर्टेंस दी है, इसलिए गवर्नमेंट की ड्यूटी है कि वो हर किसी को प्रोटेक्ट कर सके, ठीक है। और साथ ही साथ आप देख सकते हो constitution ने जो आर्टिकल्स थे, मतलब एक्ट थे, नाइनटीन ज़ीरो नाइन का एक्ट था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट नाइनटीन ज़ीरो नाइन, नाइनटीन नाइनटीन और नाइनटीन थर्टी फाइव को, उसमें से बेसिकली अबॉलिश कर दिया है कम्युनल रिप्रेजेंटेशन को।
बिकॉज कहीं ना कहीं ये कम्युनल रिप्रेजेंटेशन जो थे हमारी यूनिटी को तोड़ते, तोड़ने का काम कर रही थी, हिंदू को डिवाइड कर रही थी मुस्लिम से और अदर यू नो कम्युनिटीज़ से, तो इस चीज़ को अबॉलिश करना बहुत ज़रूरी था, ठीक है। और साथ ही साथ constitution प्रोवाइड करता है टेम्प्रेरी रिजर्वेशन भी उसने दिया है किस चीज़ में, बेसिकली uh, कोई भी चीज़ हो, चाहे आपका एजुकेशन हो, ठीक है, या फिर पॉलिटिक्स हो, तो वहाँ पे बेसिकली रिजर्वेशन प्रोवाइड किए सीट्स में, इसको शेड्यूल कास्ट हो गया, शेड्यूल ट्राइब्स हो गया, सो दैट एडिक्वेटली रिप्रेजेंटेशन मिल सके उन्हें। uh, मतलब जो आपका जो लेजिस्लेचर है, आपकी जो गवर्नमेंट है, वहाँ पे उन लोगों का रिप्रेजेंटेशन अच्छे से हो सके, इसलिए वहाँ पे उन्हें सीट्स प्रोवाइड किए हैं, बट टेम्प्रेरी बेसिस के लिए। बिकॉज क्यों, एक बार अगर उनका जो लेवल है, उनका जो अपग्रेडेशन कह लो, अगर वो एकदम इक्वल आ जाएगा और बाकी लोगों के साथ, तो उस चीज़ को, रिजर्वेशन को कैंसिल कर दिया जाएगा, ठीक है। साथ ही साथ हमारा जो मतलब constitution है वो ये भी बोलता है कि गवर्नमेंट के पास ये पावर है, अगर मान लो कोई एक रिलीजन किसी दूसरे को नुकसान पहुंचा रहा है तो उसको, उस चीज़ को बैन भी किया जा सकता है, ठीक है। मतलब फॉर एग्जांपल मान लो कोई हिंदू है, ठीक है, मंदिरों में जैसे पूजा पाठ होते हैं, कीर्तन होते हैं, ठीक है, आप देखते हो इतना लाउड स्पीकर पे चीज़ें चलती रहती हैं, तो आसपास मान लो कोई और रिलीजन का पर्सन वहाँ पे रह रहा है, चाहे वो मुस्लिम हो, सिख हो, तो अगर मान लो उसको ऑब्जेक्शन हुआ कि भाई ऑलरेडी मैं इतना बीमार हूँ और ये लोग इतना लाउड स्पीकर पे चलाते रहते हैं, तो वो डायरेक्टली या तो गवर्नमेंट को या फिर सुप्रीम कोर्ट को इस तरह से बोल सकता है कि इस चीज़ की वजह से उसे प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है। तो गवर्नमेंट या फिर सुप्रीम कोर्ट वो इसके खिलाफ एक्शन ले सकती है, ठीक है। तो इट मीन्स ये अगर किसी एक के रिलीजन का किसी दूसरे को बेसिकली नुकसान पहुंच रहा है तो उस चीज़ पे रेगुलेट करना, उस चीज़ को बेसिकली रोकना भी काम है हमारी गवर्नमेंट का, ठीक है। ठीक है, तो इन शॉर्ट अगर अगर इसे समराइज़ किया जाए, ठीक है, सेकुलर को, तो ये है कि इंडिया ने जो पॉजिटिव सेकुलरिज्म को अडॉप्ट किया है वो ये भी कारण है बिकॉज इंडिया एक मल्टी कल्चरल सोसाइटी है, मल्टी रिलीजियस सोसाइटी है, ठीक है। इंडिया में हर तरह के रिलीजन है, जबकि आप वेस्टर्न कंट्री को देखोगे तो वहाँ पे सिर्फ एक ही रिलीजन आपको मिलेगा ज़्यादातर जो डोमिनेट कर रहा होता है, ठीक है। तो इसलिए इंडिया को हर एक रिलीजन का, हर रिलीजन को फोकस करना उसका ज़रूरी है, ठीक है। अगर मान लो वो भी वेस्टर्न कंट्री की तरह एकदम बोल दे कि हम लोग इंटरफेयर नहीं करेंगे, और क्योंकि हमारे इतने रिलीजन के लोग हैं, उनके उनके बीच में आपस में कोई लड़ाई हो जाए, कुछ हो जाए, और सरकार बस ये कहते रहे कि हम तो इंटरफेयर नहीं करेंगे, जो भी है ना खुद से सॉल्व करने दो, तो कितनी ज़्यादा क्योस जो है हो सकती है, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान में रख के भी इस चीज़ का फैसला लिया गया है कि हमें पॉजिटिव सेकुलरिज्म की तरफ आगे बढ़ना चाहिए, ठीक है। सो आज के लिए इतना था। तो बाकी जो रेस्ट ऑफ द टॉपिक्स बच चुके हैं उसे पार्ट थर्ड में कंप्लीट करेंगे। तो अगर आपको इससे पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल पे जाके आप iqtab ऑफिशियल को ज्वाइन कर लीजिए, आपको जो भी पीडीएफ है मिल जाएंगी। और कैसा लगा आपको इसमें बताना, ज़्यादा से ज़्यादा इसको सब्सक्राइब करो, शेयर करना लोगों के साथ, लाइक करना, लाइक बटन को लाइक करना ना भूलें, और कमेंट भी आपको करने हैं। अगर कोई भी क्वेरी है तो आपको वहाँ पे कमेंट करना है और आपको उसका रिप्लाई ज़रूर मिल जाएगा। और जितना हो सके आप अपने फ्रेंड्स लोगों के साथ इसे सर्कुलेट कीजिए वीडियोस को, because videos basically obviously free of cost हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको सुनेंगे, पढ़ेंगे, तो सबके लिए ही बेसिकली फ़ायदेमंद होगा, ठीक है। बाकी uh, कोई भी डाउट है तो आपका डाउट को, क्वेरी को सुना जाएगा। So thanks for watching.